दोस्टो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि सभी जीओ रिटेलर भाई वाईयों को एक सिमूईशन करने पर कितना कमेशन दिया जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं मैं खुद एक जियो रिटेलर हूँ जियो के सिम नए सिम अक्टिवेशन करता हूँ आप में भी अगर जियो पॉस लाइट से जियो पॉस-प्लस का अकॉन्ट बना लिया है यानि कि जियो पॉस लाइट के अलावा आप सिम करना भी चाहते हैं इन में चो कमीशन दिया जाता है वा महीने लग लग चार्ट आता है और अलग लग चारट के कॉझार्ट नहीं को पर सभी रिटेलरेंग भाई यो को पूड़ाया जा जाता है वाएट कर पाघ्य। थोड़ा सा बदलाव हो चुका है और SIM Activation Commission को आप यूं कह लिए कि थोड़ा सा कम हो गया है मैं आपको latest chart के according यानि के जो नहीं FRC चल रही है जो most people आप famous FRC आती है SIM Activation करने में जो सभी detailer भाई ज्यारतर use करते हैं तो prepaid में आती है करते हैं और customer का इससे SIM Activation करते हैं तो यहां पर सभी रिटिलर भाईयों के लिए Commission के अंदर यहां पर 119 रुपे का Commission रखा गया है और 129 को अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो हैं तो आपको 90 रुपे का benefit होगा और अगर आप यहां पर 1500 का बेचते हैं तो आपको 40 रुपे का benefit होगा तो आपके area में आपके according आपको demand करता है कि आप एक SIM Activation पर कितना Commission कमा सकते हैं यहां पर 249 वाली FRC में आपके अगर 129 रुपे वह हो रहे हैं तो यहां पर आपको इस तरीके से कमिशन का फायदा हो रहा है तो इस तरीके से आप SIM Activation करके Commission कमा सकते हैं अगर आपको और भी कोई प्रॉपर जान करी चाहिए या किसी के रिलेटेट जान करी चाहिए तो आप आपको पसंद आया हो तो वीडियो को अपने दोस्ते के तरह दरूर शेयर कीजिएगा